नमस्कार दोस्तों आईए खाना खालीजेगा आप सभी लोग कैसे हैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि हम जो भी वीडियो डालें तो वो सबसे पहले वीडियो आप तक पहुँचे सब्सक्राइब करना फिरी होता है इसका कोई पैसा नहीं लगता है दोस्तों मैं आज बाटिगा सिटी में सोफा ड्रै क्लीन करने के लिए आया हूँ अभी दोपैर का समय है और धूप काफी तेज है और गड़ी में इस समय बज़रे हैं दो और खाना खाने का समय हो गया है मैं आज अपने साथ खाना नहीं लाया हूँ मुझे लग रहा था कि काम जल्दी खतम हो जाएगा लेकिन यहाँ पर जो काम है वो काफी बढ़ गया है लगता है कि मैं शाम छे या साथ बे तक ही फिरी हो पाँगा इसलिए मैं अभी जिनके घर पर आया हूँ सोफा डैकिन करने के लिए उन्होंने मेरे लिए खाना बनाया है दोस्तों जिनके घर में सोफा डैकिन कर रहा हूँ यह फैमिली बहुती अच्छी है मैं इनको पांस साल से लगता सेवाए दे रहा हूँ मेरे लिए आज इन्होंने दाल और चामल बनाए हैं ये दाल चामल बहुती स्वाडिश्ट है इसके अंदर हरा धनिया डाला हुआ है जिससे दाल चामल का स्वाथ काफी बढ़ गया है ये मुझे बहुती अच्छे लग रहे हैं और इन्होंने दाल चामल बनाने में एक खास रेसीपी का यूपयोग किया है इन दाल चामल का स्वाथ किसी रेस्टोरेंट जैसा है मैं इनका धन्यवाद देता हूँ जो मुझे इतना अच्छा खाना खिलाया नहीं तो कुछ लोग तो पानी की भी नहीं पूस्ते है मैं इनका फिर से धन्यवाद देना चाहता हूँ आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो के साथ जल्दी ही मिलते हैं बाए दोस्तो कर दोस्तो कर दोस्तो कर दोस्तो झाल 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 झाल